Welcome student, subscribe कीजिए medical guide YouTube channel और पाइए medical related latest update. So finally students, आपका रिजल्ट है वो bsc nursing का जारी हो चुका है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। जैसा कि मैंने आपको पिछले video में बताया था कि इस महीने के अंत तक आपका रिजल्ट है वो जारी हो जाएगा, लेकिन स्टूडेंट स्टूडेंट्स आपके लिए बहुत ही बड़ी दिवाली से पहले सरकार की बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। आपको यूनिवर्सिटी की तरफ से आपका जो रिजल्ट है वो यहाँ पर जारी कर दिया गया है। सो स्टूडेंट, पूरी अपडेट हम लेंगे, आपको रिजल्ट कैसे डाउनलोड करना है, और काफ़ी सारे स्टूडेंट ने डाउनलोड भी कर भी लिया होगा। तो दूसरी बात, इस video में हम मेन फोकस करेंगे यहाँ पर counselling पर, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट है वो counselling करवाते हैं, लेकिन किस प्रकार से counselling करवानी है, क्या पूरा प्रोसेस रहेगा, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स रहेंगे, वह counselling फ़ीस कितने लगने वाली है, वह कौन-कौन से कॉलेजों के यहाँ पर फर्स्ट राउंड में counselling होने वाली है। तो स्टूडेंट video को कंप्लीट देखिए, video बहुत ही हेल्पफुल रहने वाला है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर हम ऑफिशियल वेबसाइट पर मौजूद है। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले इधर आपको कॉर्नर में दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर देखिए आप यहाँ से दोनों अपनी चीज़ है वो डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आप रिजल्ट भी डाउनलोड कर सकते हो, एडमिट कार्ड भी डाउनलोड सकते हो, और प्रिंट ऑफ फॉर्म जो आपके लिए एडमिशन के समय भी काम आएगा वो भी आप डाउनलोड कर सकते हो। तो जैसे हम इस रिजल्ट पर क्लिक करते हैं तो स्टूडेंट यहाँ पर देखिए कुछ इस प्रकार सा प्रोसेस है वो हमारे सामने निकल कर आता है। तो आपको करना कुछ नहीं है, इसके लिए सबसे पहले आपको सबसे पहले यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर अपने रोल नंबर डाल देने हैं स्टूडेंट्स। जो भी आपके रोल नंबर है एडमिट कार्ड पर आपको अपने रोल नंबर मिल जाएंगे, वो यहाँ पर आपको एंटर कर देनी है और सिंपली यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है। और यहाँ पर देखिए ये कैप्चर है वो यहाँ पर आपको डाल देना है, अलग-अलग कैप्चर जो भी यहाँ पर लिखा हुआ होता है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है छप्पन प्लस सात ऐसा लिखा हुआ है, तो ये यहाँ पर आपको मेंशन कर देना, फिर प्रोसीड पर दबा देना है, एडमिट कार्ड है वो आपका ओपन हो जाएगा। तो किस कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आपका एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड होता है। स्टूडेंट आप आसानी से जो है अपना एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर सकते हो। सॉरी, एडमिट कार्ड का नाम आ गया है, वो आप अपना रिजल्ट है वो डाउनलोड कर सकते हो आसानी से यहाँ से। तो स्टूडेंट अपना रिजल्ट डाउनलोड करने के बाद में आपको क्या करना है, सिंपली रिजल्ट आपको पता तो आपको पता है रिजल्ट तो आप यहाँ से डाउनलोड कर लोगे। अब मेन चीज़ आती है कि सर रिजल्ट आ गया, सब कुछ आ गया, लेकिन हमारी मेन चीज़ है वो counselling कब से स्टार्ट होगी। प्रथम राउंड counselling के बारे में थोड़ा बताइए कि वो कब से स्टार्ट होगी, कौन-कौन सी प्रोसेस होगी। तो सबसे पहले अब मैं आपको बता देता हूँ प्रथम राउंड counselling शुरू होने की डेट भी मैं आपको बताऊंगा, साथ ही क्या-क्या तैयारी करनी है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको प्रथम राउंड counselling में जो है आवश्यक होंगे, वह कौन-कौन सी कॉलेज हैं वो भी उनके भी लिस्ट में यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। साथ ही हम चर्चा करेंगे जो पिछले साल जो नोटिफिकेशन जारी होता उसमें कौन-कौन से रूल थे counselling के, वो भी यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो यदि आप भी काउंसलिंग करवाना चाहते हो सरकारी कॉलेज के लिए तो video ये वीडियो पूरा देख लीजिए, आपका पूरा काम हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, सिंपली बहुत ही आसान है काउंसलिंग करवाना। सो, सबसे पहले आपको जो मैं डॉक्यूमेंट्स बता रहा हूँ वो आपको रेडी रखने हैं स्टूडेंट। ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने ही चाहिए आपको एडमिशन के लिए। तो आपको मैं पूरे डॉक्यूमेंट्स सबसे पहले एक बार मैं बता देता हूँ, जो कि आप जब कॉलेज में, जब आपको कॉलेज मिलेगी काउंसलिंग के द्वारा, जब तब भी आपको चाहिए होंगे। तो सबसे पहले प्रथम राउंड काउंसलिंग के लिए इस इस वीडियो में सबसे पहले डॉक्यूमेंट्स बता देता हूँ कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स होंगे। सबसे पहले आपके पास यहाँ पर देखिए मेन ऑफ the tenth की आपके पास मार्कशीट होनी चाहिए, यहाँ पर ओरिजिनल आपके पास मार्कशीट होनी चाहिए। ये डॉक्यूमेंट्स है वो पहले ही बता रहा हूँ ताकि जिन भी स्टूडेंट्स के पास नहीं है वो एडमिशन पहले पहले जो है अरेंज कर ले। आपके पास ट्वेल्थ के ओरिजिनल है वो मार्कशीट होनी चाहिए, ये दो होने चाहिए। साथ ही जो ट्वेल्थ का जो आपका माइग्रेशन सर्टिफिकेट है वो आपके पास होना चाहिए, जो मार्कशीट के साथ आता है स्टूडेंट, माइग्रेशन सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। आपके यहाँ पर एक टीसी भी आपकी होनी चाहिए, जो आपने रिसेंटली जिस क्लास से आपने पास किया बारहवीं, उसकी यहाँ पर आपके पास टीसी भी होनी चाहिए। तो दूसरी बात आपके पास यहाँ पर देखिए मेन चीज़ है, आपके पास मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए या मेडिकल सर्टिफिकेट भी बोल सकते हो, ये आपके पास होना चाहिए। ये कैसे बनवाना है, मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट कैसे बनवाई स्टूडेंट, बिल्कुल आसान है, मैं आपको बता दूंगा। ये आपके पास यहाँ पर होना चाहिए। और दूसरी बात, एक आधार कार्ड की फ़ोटो आपके पास होना चाहिए। साथ ही आपका एडमिट कार्ड, रिजल्ट का प्रिंट आउट, काउंसलिंग का प्रिंट आउट, ये चीज़ आपको एडमिशन के समय आपको जो है ज़रूरत पड़ेंगे। तो ये चीज़ है मेन, ये आपके पास होनी ही चाहिए। साथ ही आपके पास जो है जाति प्रमाण पत्र, यहाँ पर मूल निवास प्रमाण पत्र भी आपके पास होना चाहिए। तो ये मेन चीज़ें हैं जो आपके पास होनी चाहिए एडमिशन के लिए, तब आपका यहाँ पर एडमिशन हो जाएगा। तो जिनके पास भी ये नहीं है प्लीज़ अरेंज कर लीजिए, काफ़ी दिन है एडमिशन में। आप है काउंसलिंग में आपको कुछ नहीं चाहिए होगा, काउंसलिंग में ऑनलाइन होगी काउंसलिंग, आपको सिर्फ नंबर डालकर आप काउंसलिंग करवा सकते हो, उनमें कुछ नहीं होगा। तो सबसे पहले प्रथम राउंड काउंसलिंग की फ़ीस मैं बता देता हूँ, आपकी फ़ीस रहने वाली है साढ़े पाँच सौ रुपये प्रथम राउंड काउंसलिंग की फ़ीस है वो आपकी रहने वाली है स्टूडेंट। बहुत ही कम फीस है, पहले दस हज़ार रुपये लगते थे, लेकिन अब प्रथम राउंड के लिए साढ़े पाँच सौ रुपये फ़ीस लगने वाली है। गवर्नमेंट की फ़ीस में बात करूँ, यदि आप सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, साढ़े पाँच सौ रुपये फीस लगेगी यदि आपका सिलेक्शन हो गया गवर्नमेंट कॉलेज में। यदि आप वो आप ओबीसी और जनरल, ओबीसी जनरल के यहाँ पर आप कौन है, बॉयज़, तो आपकी फीस लगने वाली है पचास हज़ार रुपये गवर्नमेंट कॉलेज में। यदि आपका सिलेक्शन हो जाता है तो पचास हज़ार रुपये आपकी गवर्नमेंट कॉलेज में लगेगी। अब दूसरी बात करते हैं यहाँ पर जो एस सी एस टी की जो गर्ल्स और बॉयज़ दोनों, साथ ही ओबीसी जनरल की ओनली गर्ल्स, इन सब की फ़ीस सेम लगने वाली है। कितनी लगने वाली है? ट्वेंटी वन थाउजेंड इनकी फ़ीस लगने वाली है सेम ही गवर्नमेंट के लिए। साथ ही अब आपका नंबर मान लो यदि प्राइवेट कॉलेज में आप जाता है counselling के द्वारा, आपने counselling में जो कॉलेज चूज किए उनमें आ जाता है तो आपको फीस देनी पड़ेगी उनके अकॉर्डिंग। तो स्टूडेंट सबसे पहले आपको कॉलेज लिस्ट दिखा दें, कौन कौन सी प्राइवेट कॉलेज है, कौन कौन सी गवर्नमेंट कॉलेज है, यह जानना आपके लिए बहुत ही आवश्यक है। सो स्टूडेंट आपके कॉलेज की लिस्ट है वो आपके सामने ओपन हो चुकी है। ये प्रमुख कॉलेज है आपके, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो स्टूडेंट, आपके कॉलेजों की लिस्ट है वो आपके सामने यहाँ पर ओपन हो चुकी है। तो स्टूडेंट देखिए गवर्नमेंट में लगभग लगभग अधिक अधिकतम कॉलेजों में साठ सीटें यहाँ पर गवर्नमेंट में यहाँ पर आपको दे रखी है। तो यहाँ पर आप है ये लिस्ट है वो हमारे Telegram चैनल पर मैं उपलब्ध करवा दूंगा, वहाँ से आप आसानी से इसे डाउनलोड कर सकते हो। देखिए यहाँ पर ये देखिए कौन कौन से कॉलेज हैं, पूरी यहाँ पर आपको दे रखी है। यहाँ पर देखिए किस कॉलेज में कितनी सीटें हैं, प्राइवेट कॉलेज की भी यहाँ पर दे रखी है लिस्ट, इसमें कौन कौन सी पूरी राजस्थान ऑल राजस्थान में कितनी कॉलेज हैं, कौन कौन सी प्राइवेट कॉलेज हैं, उनकी ये लिस्ट पूरी आपको दे रखी है। इनमें आप है वो counselling के दौरान ई मित्र पर इन्हें चूज कर सक कर कर आप counselling करवा सकते हो, अपनी मन पसंदीदा कॉलेज है वो चूज कर सकते हो स्टूडेंट फर्स्ट राउंड में। तो यहाँ पर देखिए ये पूरी कॉलेज, ये पूरी कॉलेज ने इनमें और न्यू ऐड हुई है जो जिसकी लिस्ट अभी तो आ जाएगी, लेकिन ये लगभग कॉलेज हैं, कुछ गवर्नमेंट कॉलेज और ऐड हुई है इस साल, उनकी लिस्ट और आ जाएगी, उनमें ऐड हो जाएगी। मैं उनकी जो लिस्ट आएगी नई वो अपलोड कर दूंगा। फिलहाल आप प्राइवेट कॉलेज तो इसमें सारी आप देख सकते हो कौन कौन से कॉलेज है। मैं अभी इस लिस्ट को देख लेना, फिर सोच लेना कि किस कॉलेज में आपको counselling करवानी है, क्योंकि पहले से आपको डिसाइड कर लेना था, कर लेना है कि मुझे इस कॉलेज में एडमिशन लेना है, ये counselling के समय भरनी है। सो स्टूडेंट फिलहाल इस video में इतना ही, और counselling के बारे में सब के बारे में video आने वाले हैं। आप तो सिर्फ चैनल को subscribe करके बेल आइकन प्रेस रखो। और का सर counselling मान लो किसी के मान लो छप्पन नंबर है, उसमें कौन से कॉलेज भरे हैं, किसी के मान लो फोर्टी फाइव नंबर है, उनको कौन सी कॉलेज भरनी चाहिए, ये भी मैं video लेकर आने वाला हूँ। ताकि मैं चाहता हूँ कि प्रत्येक बच्चे को कॉलेज मिले बेस्ट से बेस्ट, क्योंकि counselling भरने का तरीका होता है, कुछ स्टूडेंट सही counselling नहीं करवाते हैं तो छप्पन वाले को नहीं मिलती है, पैंतालीस वाले को मिल जाती है कॉलेज। तो ये गलती आपको नहीं करना है। इससे बचने के लिए सिर्फ आपको कुछ नहीं करना, हमारे video रेगुलर देखने, आपको हम बता देंगे कैसे counselling करवानी है कैसे नहीं। आप तो सिर्फ हमारे चैनल को जो लाल वाला बटन है subscribe करके बेल आइकन पर ऑल पर क्लिक रखना, जैसे ही अपडेट आती रहेगी तुरंत video बनाते रहेंगे हम। आप तो हमारे चैनल को subscribe करके रखना। इस video में फिलहाल इतना ही। video को लाइक ज़रूर कीजिए स्टूडेंट, और चैनल पर नए हैं तो subscribe कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इस video में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले video में। जय हिंद, वंदे मातरम।